दोस्तों, कभी-कभी शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी, उदासी, उबासी आने लगती है, काम करने का मन नहीं होता, चिड़चिड़ापन होने लगता है और अक्सर आदमी ये सोचता है कि ये दिक्कत क्यों हो रही है और यह नहीं सोच पाता कि उसके शरीर के अंदर एक विटामिन जिसका नाम है विटामिन B12, उसकी कमी के कारण इस प्रकार की दिक्कत बहुत तेजी से आती है। जिस व्यक्ति के अंदर विटामिन B12 की कमी होती है उसकी रक्त कोशिकाएं और तंत्रिका तंत्र बहुत तेजी से डिसऑर्डर में आने लगता है, कमजोर पड़ने लगता है, किसी काम में मन नहीं लगता और कई बार अक्सर आदमी डिप्रेशन इत्यादि का शिकार भी होने लगता है। और अक्सर यह बीमारी उन लोगों को ज्यादा सताती है जो लोग शाकाहारी हो। जो लोग मांसाहारी होते हैं उनके अंदर विटामिन B12 की कमी अक्सर नहीं आती। शाकाहारियों में यह बीमारी तेजी से क्लिक करती है। आज मैं आपको कुछ ऐसे चमत्कारिक प्रयोग बताऊंगा जिसके सेवन से जो शाकाहारी भी हैं वो मांसाहारी से ज्यादा अच्छा विटामिन B12 गेन करेंगे। और शाकाहार सबसे अच्छा हमारा भोजन भी है। अक्सर जब विटामिन B12 की कमी आती है तो हमारी त्वचा पीली पड़ने लगती है, जीभ में दाने या बहुत ज्यादा लाली आने लगती है, मुंह में अक्सर छाले आने लगते हैं, आंखों की रोशनी कम होने लगती है, डिप्रेशन, कमजोरी, सुस्ती बहुत तेजी से क्लिक करती है, जरा सा काम करते ही सांस फूलने लगता है, हमारी भूख बहुत कम होने लगती है, सिर में दर्द और अक्सर काम कान का बजना और बहना शुरू हो जाता है। तब यदि हम चेक कराएं तो विटामिन B12 की हमारे शरीर के अंदर कमी निकलने लगती है। तो बिल्कुल परेशान ना हो। यदि आपको मैं आज दो तीन नुस्खे ऐसे बताऊं और आप उसको फॉलो करें तो आपको बहुत लाभ मिलेगा। पहले लोग और खास तौर से आज भी साउथ में लोग गरम-गरम जब चावल बनते हैं उनको दही में मिलाकर रख देते हैं और शाम को उस भोजन को सेवन करते हैं, तो विटामिन B12 की पूर्ति हमारे शरीर में बहुत तेजी से होती है। जो लोग चावल नहीं खाते ऐसे लोग यदि गरम-गरम रोटी हम दही में भिगो के रख दें सुबह 8-9 बजे और शाम को 6-7 बजे उसका सेवन करें तो हमको बहुत लाभ मिलता है। इसी प्रकार फर्मेंटेड फूड यानी कि जैसे कि डोसा, इडली इत्यादि का हमको सेवन अधिक करना चाहिए। दही लो फैट हो, जिसमें क्रीम ना हो, वह भी हमको बहुत लाभ देती है। और विटामिन B12 की जो पूर्ति है सोयाबीन से बहुत अच्छी होती है। हमको सोयाबीन को किसी भी रूप में प्रयोग करना चाहिए, चाहे सोयाबीन का तेल हो या सोयाबीन का दूध हो, टोफू इत्यादि का हमको बहुत प्रयोग करना चाहिए। साथ ही साथ ओट्स, ओट्स का भी हमको प्रयोग बहुत ज़्यादा नाश्ते में जरूर करना चाहिए, क्योंकि ओट्स के सेवन से हमारा वेट तो कंट्रोल होता ही है, साथ ही साथ फाइबर्स की पूर्ति हमारे शरीर में प्रचुर मात्रा में फाइबर जाता है तो हमारा पाचन तंत्र मजबूत होता है। साथ ही साथ यह विटामिन B12 से भी भरपूर है और भी इसके अंदर विटामिन प्रचुर मात्रा में है। रात्रि को सोने से पहले हमको एक गिलास गुनगुना दूध जरूर सेवन करना चाहिए। जो व्यक्ति रात्रि में दूध सेवन करते हो उनको कभी विटामिन B12 की कमी नहीं आती। इसी प्रकार कुछ फल हैं जैसे कि केला, ऑरेंज, संतरा, किशमिश, ब्लूबेरीज, टमाटर, कीवी, ब्लैकबेरी, अनार और अमरूद, इनका प्रयोग हमको अत्यधिक मात्रा में सेवन करना चाहिए। और जो लोग नॉनवेज खाते हो उनको मछली और अंडे की सफेदी, नॉनवेज मीट इत्यादि का यदि वो सेवन करें तो उनको बहुत लाभ मिलता है। लेकिन ये नॉनवेज के लिए है। जो उपरोक्त ऊपर मैंने प्रयोग बताए हैं और प्योर वेजिटेरियन में है और हमको सबसे अच्छा रिजल्ट दही और चावल में मिलता है। यदि हम उस प्रयोग को करें तो हर प्रकार के विटामिन B12 की जो डेफिशिएंसी है वह दूर होती है। दोस्तों, हम आपको नित नई जानकारियां देते ही रहते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा हमारा YouTube चैनल Adarsh Ayurvedic, उसको आप जरूर फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन उसका जरूर प्रेस करें और करवाएं। दूसरे social media Facebook page, Instagram, Twitter, LinkedIn जो कि Adarsh Ayurvedic Pharmacy के नाम से है, उनको भी आप जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।